दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका game of bitcoins चैनल में। और आज का क्विक वीडियो एक ऐसे प्रोजेक्ट के ऊपर जिसका आप अभी भी आके एक वर्कर नोड रन कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है इसका वर्कर नोड रन करना। बहुत जल्दी प्रोजेक्ट लॉन्च होने वाला है और Airdrop इनकी गारंटीड है। तो वीडियो पूरा एंड तक देखिए और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपका एक भी इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना हो। स्टार्ट करने से पहले दो इंपॉर्टेंट चीज़ें। एक तो मैंने आप लोगों के लिए कुछ देर पहले ट्वीट करी है, जोरा के कुछ मिंट्स हैं जो सोलर एक्लिप्स से रिलेटेड हैं, जो कल सोलर एक्लिप्स हुआ था उससे रिलेटेड है। लिमिटेड मिंट्स हैं, दस घंटे के अंदर ये मिंट जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं तो इसको आके मिंट कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दूसरी चीज़, game of bitcoins की tracker sheet, airdrop tracker sheet के अंदर मैंने कुछ और प्रोजेक्ट्स ऐड किए हैं जिनको आप अभी आके कर सकते हैं। ये वीडियोस में अभी कवर्ड नहीं है, बट शीट में आपको इनके लिंक्स मिल जाएंगे बिल्कुल लास्ट में अगर आप स्क्रॉल करेंगे तो। इसके अलावा game of bitcoins का एक्सक्लूसिव एक्सेस ग्रुप जो डिस्कॉर्ड पर है उसका अगर आप एक्सेस चाहते हैं तो आपको यहाँ पर 2200 ACS tokens pool में स्टेक करने हैं और वेरीफाई करना है अपने आप को डिस्कॉर्ड ग्रुप पर। डिस्कॉर्ड ग्रुप पे मैंने एक और mining का video specifically exclusive to Discord share किया है। कुछ दिनों तक ये डिस्कॉर्ड वाले मेंबर्स के साथ ही शेयर होगा और उसके बाद ये पब्लिकली शेयर किया जाएगा। तो अगर आप अर्ली एक्सेस चाहते हैं तो डिस्कॉर्ड पर ये वीडियो आके अभी देख सकते हैं। इसके अलावा और कोई भी अल्फा होगा तो मैं सबसे पहले डिस्कॉर्ड ग्रुप पर शेयर करूंगा, उसके बाद मैं पब्लिकली शेयर करूंगा। अब आज के वीडियो में मैं बात करूंगा I O dot net internet of G P Us. यहाँ पर इनका एक वर्कर नोड चल रहा है जो आप अभी भी आके रन कर सकते हैं। आप मैक पे कर सकते हैं, विंडोज़ पे कर सकते हैं और Linux पर भी कर सकते हैं। अगर आप Linux पे कर रहे हैं, अगर आपके पास ऑलरेडी VPS है, चाहे आप अवेल नोड रन कर रहे होंगे उस VPS के ऊपर या फिर और mining जो मैंने आपके साथ शेयर की है वो अगर रन कर रहे होंगे, उसके साथ साथ आप यहाँ पर अपने VPS को यूज़ कर सकते हैं ionet का वर्कर नोड रन करने के लिए। 28 April को ionet का लॉन्च है, तो इससे पहले अगर आप अपना वर्कर नोड स्टार्ट कर देते हैं, यहाँ पर टास्क करना शुरू कर देते हैं, तो हो सकता है आप इसके Airdrop के एलिजिबल हो जाएं। काफ़ी ज़्यादा हाइप प्रोजेक्ट है, काफ़ी कुछ आपको इस पर Twitter के अराउंड काफ़ी पोस्ट वगैरह दिख रही होंगी। वैसे भी सोलाना बेस्ड है तो सोलाना की आजकल काफ़ी ज़्यादा हाइप है। और अच्छी बात यह है कि आप इसको पाँच मिनट के अंदर स्टार्ट कर सकते हैं। बट एक चीज़ आपको यहाँ पे करनी है, गैलेक्सी के कुछ टास्क हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, ignition airdrop program by I O dot net. ये टास्क अगर आप कंप्लीट करते हैं, मैक्सिमम से मैक्सिमम पॉइंट्स अगर आप यहाँ पे क्लेम करते हैं तो हो सकता है इसके अगेंस्ट भी आपको अच्छी खासी यहाँ पर Airdrop मिल जाए। तो गैलेक्सी के इस पेज में जाके मल्टीपल जो इनके इवेंट्स चल रहे हैं उनको पार्टिसिपेट कर लीजिए उसके अंदर। और फाइनली यहाँ पर आपको अपना सोलाना वॉलेट सबमिट करना है। ये वाला जो टास्क है इसको करना ना भूलें। तो सबसे पहले आप जाएंगे IO dot net पर, यहाँ पर आके आपको साइन अप करना है, एक अकाउंट क्रिएट करना है। और अकाउंट आप क्रिएट कर सकते हैं अपने Twitter वगैरह से या फिर आपके जो ईमेल एड्रेस है उसको यूज़ करके। जब आप यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर लेंगे तो यहाँ पे इस टाइप का एक डैशबोर्ड आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे ऊपर क्लाउड है, एक्सप्लोरर है और वर्कर है। हमें जिसमें पार्टिसिपेट करना है वो है वर्कर। तो वर्कर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे कनेक्ट अ न्यू डिवाइस पर और इधर से आप नए वर्कर की एक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो करना शुरू करेंगे। अब यहाँ पे आप मल्टीपल वर्कर्स रन कर सकते हैं। अगर आपके पास मल्टीपल मशीन्स हैं तो मल्टीपल वर्कर्स रन कर सकते हैं, उतना ही ज़्यादा यहाँ पर आपको इंसेंटिव मिलेगा। अभी के लिए हम VPS यूज़ कर रहे हैं जो हमारा ऑलरेडी जहाँ पे नोड्स चल रहे हैं। तो मैं यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम में सिलेक्ट करूँगा Linux. आप देख सकते हैं यहाँ पे मैक और विंडोज़ दोनों अवेलेबल हैं, तो Linux आप सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर हमारा जो VPS है वो काफ़ी ज़्यादा बेसिक है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे GPU नहीं बल्कि CPU कंप्यूटेशन जो है वो सेलेक्ट करूँगा। तो हमारा CPU वर्कर होगा। अगर आपके पास हाई एंड मशीन है जहाँ पर GPU आपके पास अवेलेबल है तो आप GPU सेलेक्ट करेंगे तो आपको वहाँ पे ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो अभी के लिए हम यहाँ पे IO dot net select कर लेते हैं। डिवाइस नेम आप कुछ भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे डाल दिया game of bitcoins. इसके बाद मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा CPU वर्कर। अब जैसे ही आप यहाँ पे CPU वर्कर या GPU सेलेक्ट करेंगे तो नीचे यहाँ पर कुछ कमांड आ जाएंगे, आपको स्टेप बाय स्टेप ये कमांड्स जो हैं वो फॉलो करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम पहला कमांड जो है नंबर वन यहाँ पर कॉपी करेंगे, जाएंगे अपने VPS सर्वर पे, वहाँ पे आपको अपने टर्मिनल विंडो के अंदर ये कमांड आके पेस्ट करना है और एग्जीक्यूट कर देना है। तो ये हमने एग्जीक्यूट कर दिया, पहला कमांड हमारा यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया। सेकंड कमांड यहाँ पे आके कॉपी किया, इसको एग्जीक्यूट करेंगे अपने सर्वर पे। तो ये हमारा यहाँ पे सेकंड कमांड एग्जीक्यूट हो गया। अब यहाँ पे एक एक्स्ट्रा कमांड है, अगर आपका सेकंड कमांड एग्जीक्यूट नहीं होता है तो आप यहाँ पे ये तीसरा कमांड आके पहले रन करेंगे, उसके बाद जो है वो सेकंड कमांड आके रन करेंगे। आप जाएंगे नेक्स्ट सेट ऑफ स्टेप्स में, यहाँ पे भी तीन स्टेप्स हैं। सबसे पहला हमें यहाँ पे run the command to download binary करना है, इसको कॉपी कर लिया यहाँ पर, इसको यहाँ पे करेंगे एग्जीक्यूट। तो ये वाला कमांड एग्जीक्यूट हो गया। इसके बाद जो सेकंड कमांड है हमें करना है लॉन्च द बाइनरी, ये वाला हमने कंप्लीट कर लिया। इसके बाद जो थर्ड और फाइनल स्टेप है वो है run the command to connect device. तो इसको हम करेंगे यहाँ पर कॉपी और यहाँ पे इसको पेस्ट करके एग्जीक्यूट कर देंगे। तो ये इफेक्टिवली डॉकर कंटेनर्स आपके रन करेगा। अगर आपके ऑलरेडी कोई डॉकर होंगे तो उनको स्टॉप कर देगा और नए डॉकर कंटेनर्स को यहाँ पे रन करेगा। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नए डॉकर कंटेनर्स हैं उनको डाउनलोड किया जा रहा है और यहाँ पे इसको रन करेगा। अगर आप स्टेटस देखना चाहते हैं एक बार यहाँ पे कंप्लीट होने के बाद तो आप यहाँ पे सिंपली कमांड लिख सकते हैं डॉकर पी एस। तो ये जब आप कमांड लिखेंगे तो देखेंगे कि यहाँ पर आपके दो कंटेनर्स IO dot net के कोई भी दो रैंडम कंटेनर्स यहाँ पर एक्टिव हो जाएंगे। तो इतना सा ही स्टेप है आपका VPS सर्वर पे। उसके बाद आपको कुछ देर वेट करने के बाद यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करते रहना है और दो से तीन मिनट के अंदर यहाँ पर आपका जो है कनेक्शन जो है स्टेटस यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा। तो अगर ये नहीं होता है तो आपको ये अनफॉर्चुनेटली कमांड्स थोड़े बार बार रिपीट करने पड़ेंगे क्योंकि कई बार इनमें एरर आ रहे हैं। बट एक बार आपका यहाँ पे चालू हो गया तो आपका ये जो प्रोसेसेस हैं यहाँ पे वर्कर जो आपके जो आपने रन किया है वो एग्जीक्यूट होता रहेगा। तो इसको थोड़ा थोड़ा रिफ़्रेश करके देखते रहिए।
जैसे ही यहाँ पर कनेक्शन एक एस्टैब्लिश होगा, यहाँ पे एक बटन आ जाएगा जिससे आप अपने वर्कर का स्टेटस जो है वो व्यू कर पाएंगे। तो अब यहाँ पर हमने रिफ्रेश किया, आ गया device connected, click to view device. तो ये डिवाइस मेरा कनेक्ट हो गया यहाँ पर, इसको मैं करूँगा यहाँ पर क्लिक। तो ये आप देख सकते हैं ये डिवाइस आ गया, device name game of bitcoins आ गया। अब थोड़े टाइम के बाद ये अपने आप यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। अभी यहाँ पे ऑपरेशनल दिखा रहा है, बट ये अनसपोर्टेड वगैरह है, ये यहाँ पे क्लियर आउट हो जाने चाहिए। तो बस इतना सा ही प्रोसेस है यहाँ पे आपको इस वर्कर जो प्रोसेस है वर्कर नोड को रन करने का। अगर कुछ भी यहाँ पर इशू आ रही है तो आप ये कमांड यहीं पे हैं, इनको आके आप दोबारा से रन कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।